इस समय की बड़ी खबर आपको बता दे दुम का अंकिता हत्याकांड में एक और गिरफतारी हुई है नई मंसारी नाम के शक्स को गिरफतार किया गया है नई मंसारी उर्फ छोटू दोस्त था उस लड़के शारुक का जिसने अंकिता के उपर पेट्रोल फेक कर आग लगाई थी तो दुम का अंकिता हत्याकांड में एक और गिरफतारी हुई है पुलिस को बड़ी सफलता मिरी है आरोपी नई मंसारी उर्फ छोटू को गिरफतार कर लिया गया है ये छोटू शारुक का दोस्त था और इसी ने शारुक को पेट्रोल ला कर दिया था वो पेट्रोल ज अई लड़कार जिसने शारुक को पेट्रोल ला कर दिया था और शारुक ने उस पेट्रोल को खिड़की से अंकिता जो की सोई हुई थी सुबह तरके चार बजे के करीब डाला था और फिर आग लगा दी थी प्रशान कम एक बार रुख करना चाहूंगी प्रशान बड़ी सवलता इसे माना जा सकता है क्योंकि मेरे मन में भी सवाल था कि आखिर ये पेट्रोल शारुक के पास आया कहां से तो उसके दोस्त नई मंसारी को गरफतार कर लिया गया है इस पूरी बारदात को दो लोगों ने अंजाम दिया था जिसमें एक इरफान पहले गिरफतार हो चुका है अब दूसरा जो इसमें शक्स है चोटू जिसे बता जा रहा है जिसका नाम उसने शाहरुक को पेट्रॉल लाकर दिया था और उसे पेट्रॉल का इस्तमाल किया ग गया है तो ये बिल्कुल बड़ी सफलता है क्योंकि कल भी जो दुमका में धरना प्रदर्शन हुए थे विरोध्र प्रदर्शन हुए थे कई संगठनों के और से उसके बार बार ये कहा जा रहा था परिवार के और से कहा जा रहा था कि दो लोग है जिननक गिरफतार किया जाना चाहिए इरफान पहले गिरफतार हो चुका था हिरासत में था दूसरा जो आरोपी है छोटू जिस पर यह आरोप है कि उसने पेट्रॉल मोहिया खराए इरफान को वो भी गिरफतार के लिया गया है उसकी फुद सूचना जो यहां के स्पी है उन्होंने मीडिया को द कुछ जानकारी मिल पारी है इसकी जानकारी अभी बिल्कुल प्रात्मिक जानकारी मैं आपको बताओं कि दिन में मैंने कुछ पुलिस अधिकारियों से इस बार में पूछा था कि क्या शाहरूख और जो चोटू है उतका कोई संबंध है पहले से कोई वो जानकार था यही एक बड़े पुलिस दिकारी ने मज़े बताया था कि शाहरूख और चोटू है वो अलग लग महले में रते था मैं जिस महले में खडा हूं यह इसमें शाहरूख रता था लेकिन छोटू किसी और ओर ने था लेकिन उसी ने पेट्रोल खरिदा और पेट्रल मोहिया करवाई जो जारखंट के पूर मुख्यमंत्री है वो कुछ देर में अंकिता के परिजनों से मिलने आने वाले हैं मैं यहीं पर मौझूद हूँ जैसे ही आते हैं मैं आपको अप्डेट दूँगा झाले हैं